आप गाईस इस फॉन की पॉजिटिव दिक को सुनकर अगर आप सोच रहे हो इस फॉन को बाई करने का तो रुख जाओ रुख जाओ भाई इस फॉन का ना दो तिल नेजर डाउन पॉइंट भी है ओके मैंने अभी अभी देखा जो फ्लिप काट के उपर रियल्मी जो एक सेबेन मैक्स है ओ आपको 17,499 रुपीज में मिल रहा है जैसे कि आप देख सकतो ओके यान कि आपको लगबख 8,000 से उपर का डिस्काउंट दे रहा है बाट गाईस आज मैं आपको ए बताऊंगा कि आपको इस फोन को अभी इस मोमेंट पर खरिदना चाहिए कि नहीं कि इस फोन को बाई करने का जैसे अच्छे दीख है बहुत सारे बूरे दीख भी है ओके तो ओही आज मैं आपको पॉजिटिव नेगिटिव सब कुछ बता दूँगा तो चलिए गड़ आप नए कोई वीडियो अगर ये वीडियो देख रहा है सबसे पहले जेनुइन और क्वालिटी वीडियो पाने के लिए हमाने चैनल को जब्सक्राइब करके नोटिफिकसन बेल आइकन को ओन कर देना अगर एक लाग कंप्रीट हो जाता है तो मुझे भी एक सिल्वर प्ले बटन मिल सकता है तो तो इस वीडियो को में दो पार्ट भी डिवाइड करता हूँ आपको नीचे चैप्टर दिए हुए मिल जाएंगे आप अगर इंटेस्टेव दो चैप्टर वाइस भी वीडियो को देख सकतो तो सबसे पहले बात करते है पॉसिटिव पार्ट की तो सबसे पहले गाइस जो वही भी बीट नहीं करते हैं क्योंकि जो मीडियाटेक डाइमनची प्रोसेशार यह एक फ्लैक्शिव लेवेल प्रोसेशार है फ्लैक्शिव ग्रेड जहों कि आपको वानप्लस नौड 2 में भी देखने को मिलता है एंड गाइस इस प्रोसेशार जीदा स्था टकर देता है तो फिर स्टोरेज रैम रोम भी बहुत ही ज्यादा मस्त है ओके एक और प्लासफाइंड इस फोन का गेमिंग गेमिंग के अंदर आपको मस्त वगएरा सेटिंग देखने को मिल जाता है वीजे माई के अंदर आप स्मूथ एक्स्टीम या फिर एल्जडियर अल्टरा में खेल सकतो उसके लाब इस फोन के अंदर आप 2-3 घंडे तक अराम से गेमिंग कर सकतो एफोन उतना ज्याद आपको हीट नहीं होगा हाला कि थोड़ा बहुत ओम तो हो जाएगा जो कि मिडियाटिक के प्रोसेसर जो होता है थोड़ा बहुत ओम हो जाता है वह चलता है हाला कि गे तरके से फीट हो जाता है एक और प्लस पॉइंट के बारे में बाता हूं इस फोन के अंदर बहुत सारे 5G बैंस भी देखने को गिल जाता है लगबग सातार 5G बैंस है पहले फ़ले तो फिर फ्यूचर प्रूब भी हो जाता है यह फोन और मस्ट चाहिज इस प्राइस प्र आपको Super DemoLED Display अगर प्रोबाइट कर भी देता है जैसे कि जो Redmi के तरफ से जो Redmi Note 11 CD's आड़ा है उसके अंदर आपको Super DemoLED Display देखने को मिलता है बट On-screen fingerprint sensor उसके उपर कोई भी प्रोबाइट नहीं करता है इस फोन के अंदर आपको ओवी देखने को मिलता है तो फिर Display के मामले में आपको ब्राइटने से 1000 निट्स का है तो फिर आउट्डोर वेसिविलिटी भी मस्त हो गए इस फोन का चार्जर पोवाइट करता है जैसे कि अभी अभी आने वाला है जो रेड्मी की तरफ से नोट 11 सीरीज उसके अंदर आपको 67W का चार्जर देखने को मिलता है बाकि गाईज प्राइस के साब से देखा जाए तो एक दब मस्त है इस फोन का यह भी एक प्लास पॉइंट बन जाता है जैसे कि आप देखो जो रियल्मी 9 प्रो है उसके अंदर इस फोन के अंदर सेम कैमरा सेटप देखने को मिलता है 648 प्लस टू और इस प्राइस पॉइंट पर एक और फोन आने वाला है इसके उपर मैं अल्रेडी एक वीडियो बना चुका हूँ मैं मेगा पिक्सल के बात नहीं कर रहा हूं मैंने प्रिव्यू भी देखा है जो रेड्मी नोट 10 प्रो मैक्स था उसका जो कैमरा था और रियल्मी के तुलना में काफी ज्यादा अच्छा कैमरा लेके आया था इस सेग्मेंट के अंदर यहीं था और अगर में मेजर डाउंगेट की बात करो जोखे वेस अपड़ेट अभी इस प्राइस प्राइस पर बहुत सार ऐसे फोन से जो कि आपको आउट ऑप द बॉक्स एंडुए तो प्रोइट करा देता है इसकी बैसे जो लेटेस्ट होगा आपको एंडुए 14 तक का अपगेट देखने हुए लेंगा जैसे कि realme 9 pro में भी सेम ब्रैंड का उसके अंदर आपको मेजर एंडुए 14 तक का अपगेट मिलेगा बट इस फोन के अंदर आपको मेजर एंडुए अपडेट एंडुए 13 तक का ही मिलेगा ओके यह बात बन जा आपको कोई नया फोन लाने के सोच रहा है लिए इसलिए इतना भारी भर कम उफर देके स्टॉक क्लियर करने के सोच रहा है तो एक कुछ नेगटिब पॉइंट जो कि मुझे लगा कि मैंने आपको बता दिया होके अपको फाइनल वर्डिक इस फोन को आपको खरीदना चाह इंडिया में उसका कैमरा काफी तग्रीब आली हो सकता है तो उपर आई बटन में मैं अल्रेडी रियल्मी 9 Pro के साथ कैमरा कंपरीजन डाल दिया हो तो आप अगर चाहते हो उस वीडियो का आप देख सकतो बाकी गाईज मुझे नहीं लगता कि इसका कैमरा उतना ज्यादा क अगर आपका में पायरेटिक गेमिंग है परफॉमेंस है और वीडियो रेंडरिंग का स्वाकिंग रखते हो तो फिर एफोन आपके लिए बहुत ही मस्त होने वाला है इन्फाक्ट इस प्राइस पॉइंट प्राइस आप कह सकतो तो फिर अगर आप ज्यादा केमरा को को पूरा अंतकर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर इसी वीडियो से कोई भी सवाल हो आपके मन में नीचे कॉमेंट करके जरू से बताओ मैं एक एक कॉमेंट का चुन चुन कर रिप्लाई जो कि मैं देता हूं कोई भी ऐसा नहीं बोल पाएगा बंदा जिस उसे पता देना मैं हर एक कॉमेंट कर रिप्लाई जो उसे दे दूँगा आपको तो बस गाईज उम्मीद आपको आज का वीडियो पसंद आ होगा वीडियो को पूरा अंतकर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद